नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Heatwaves क्या होती हैं, यानी कि ग्रीष्म लहर। गर्मियों के टाइम में जिसको हम लू कहते हैं उत्तर भारत के अंदर, जो एक हम कहते हैं ना कि एक गर्म हवा का एक थप्पड़ पड़ता है मुंह के ऊपर, ऐसी हालत हो जाती है Heatwave के दौरान। हम बाहर, घर से बाहर निकलने से डरने लग जाते हैं क्योंकि इतनी ज्यादा भयानक गर्मी पड़ रही होती है। तो ये Heatwave होती क्या है, कौन सा क्राइटेरिया ऐसा होता है कि तब वहां पर Heatwave इनको डिस्क्राइब कर दिया जाता है कि ये अब Heatwave में कंसिडर की जाएंगी, और भारत में Heatwave के क्या प्रभाव हैं और इन प्रभाव को कैसे कम किया जाए। क्योंकि देखिए आने वाले टाइम में ये तो है नहीं कि Heatwave अब कम हो जाएंगी। डेफिनेटली Heatwave जो एक रेगुलर प्रोसेस बन गया, एक ऐसा फिनोमेना बन गया है जो हर साल रिपीट हो ही रहा है। अभी आपके सामने बहुत चौंकाने वाले आंकड़े सामने आएंगे जहां पर बताया गया कि Heatwave आने वाले टाइम में बढ़ेगी, और लेकिन बढ़ेगी तो सही, इसके प्रभाव को कैसे कम किया जाए या फिर इससे बचा कैसे जाए, इसके ऊपर भी काफी सारी चीजें जो हैं या फिर कहीं गवर्नमेंट जो है ऐसी पॉलिसी निकाले जिससे इसके प्रभाव को, इसके इफेक्ट को कम किया जा सकता है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Heatwave जो पूरी दुनिया के अंदर आज की डेट में बहुत ज्यादा खतरनाक प्रभाव डाल रही है और भारत भी इससे कोई पीछे नहीं रहा है। हम तो सुनते भी आए हैं अलग-अलग जगह Heatwave यानी जो ग्रीष्म लहर है या इसको Heatwave इंग्लिश में कहते हैं। तो देखिए Heatwave जो है हमारे यहाँ उत्तर भारत में तो देखिए लू कहते हैं। आप अगर भारत के किसी अलग हिस्से में रहते हैं जैसे साउथ के हिस्से में या पश्चिम या फिर दक्षिण या फिर हम कहें कि पूर्वी हिस्से में, तो वहां पर जो वेव है, Heatwave है, उनको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। ऐसा हमने जीके में बहुत बार पढ़ा भी है, या फिर अलग-अलग देशों में इसको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। तो हमारे यहाँ पर जब हम Heatwave की बात करते हैं तो एक Lancet की रिपोर्ट है, उस Lancet की रिपोर्ट में कहा गया है कि 1990 से अगर हम बात करें 2019 तक, इस बीच में गर्मी कितनी बढ़ी है भारत के अंदर, तो 15% की जो है वो गर्मी की वृद्धि हो गई है। अगर हम बात करें कि भारत में सबसे ज्यादा गर्म साल कौन से रहे हैं, जैसे अभी 2020, अ, 2022 है, इससे पहले 2021 था, तो ये ऐसे ऐसे साल जो हैं सबसे ज्यादा, अभी तो फिलहाल 2022 चल ही रहा है, तो 2021, 2020 इसमें हम बात करें तो सबसे ज्यादा गर्म साल कौन से रहे हैं। तो पिछले दशक की हम बात करें, यानी पिछले 10 सालों की अगर हम बात करें, पिछले 10 सालों में जो सबसे 5 गर्म साल रहे हैं वो इन्हीं 10 सालों के अंदर रहे हैं। यानी हमने पिछले 10 सालों में भारत के सबसे ज्यादा गर्म 5 साल इन्हीं 10 सालों में देख लिए, इतनी ज्यादा गर्मी पड़ी है। और European Space Agency ने अपनी सैटेलाइट से कुछ फोटोज लिए हैं भारत की, उत्तर पश्चिम भारत की फोटोज ली हैं, जिसके अंदर बताया गया है कि भारत के अंदर जो टेम्परेचर है उत्तर पश्चिम के इलाके में 55 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है। इवन कहीं-कहीं तो कुछ इलाके तो ऐसे थे जहां 60 डिग्री सेल्सियस पहुंच चुके हैं। इतना सोचिए, इतना ज्यादा टेम्परेचर है, यहाँ पर इंसान रहने तो बिल्कुल भी नहीं जा सकता। और इसके साथ साथ कहा गया है कि भारत के अंदर जैसे humidity काफी बढ़ रही है, रेन यानी कि जो बारिश है वो कम हो रही है, टेम्परेचर ज्यादा बढ़ रही है, जिससे जो है वो डिस्कम्फर्ट हो रहा है लोगों को, जिनके पास कूलिंग फैसिलिटी नहीं है, जो जिनके पास होता है ना कि सबसे जो एक मिडिल क्लास फैमिली है उनके पास कूलर होता है, लेकिन कहीं-कहीं हम देखते हैं कि लोग बैठे रहते हैं छांव में ही आ, किसी शेल्टर के नीचे, लेकिन गर्मी की ऐसी लहर चल रही है वहां पर, ऐसा चपेट मुंह पे लगता है, तो उनके पास वो कूलिंग फैसिलिटी नहीं है, तो उनके लिए वो जीने का एक हम कहेंगे कि जो वहां पर उनकी लाइफ है वो बहुत ज्यादा टफ हो गई है। अब Heatwave के कारण आज की हम देखते हैं कि कोई सरप्राइज नहीं रह गए, मतलब कि हम कहें कि अरे ये तो आज अचानक से इतनी गर्मी हो गई, ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ पर टेम्परेचर जो है लगातार बढ़ ही रहा है और इसको रोकने के काफी सारे प्रयास किए भी जा रहे हैं, केवल भारत के द्वारा नहीं, अलग-अलग देशों के द्वारा या फिर कहेंगे पूरी दुनिया के द्वारा अपने-अपने लेवल पर प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके टेम्परेचर बढ़ता ही जा रहा है। अब आज की डेट में डिमांड ये है कि एक कॉम्प्रिहेंसिव रिस्पॉन्स यानी एक लॉन्ग टर्म एक पॉलिसी लेके आई जाए ताकि Heatwave के जो प्रभाव है उनको कम किया जा सके। अब बात करते हैं कि Heatwave क्या है, फिर हम डिसाइड करें, हम इसको देखेंगे कि इसको डिसाइड कैसे किया जाता है कि Heatwave अब इस डिग्री पे टेम्परेचर पहुंच जाता है तो इसको यहाँ पर Heatwave कंसीडर कर लेंगे। तो देखिए Heatwave जो है हमारे भारत के अंदर हम बात करें तो हाई टेम्परेचर के दौरान यानी कि भारत में मई जून के महीने में, या फिर कुछ कुछ ऐसी घटना होती है जहां पर जुलाई में भी ये टाइम पीरियड खींच जाता है, तो इस दौरान जो टेम्परेचर होता है और उसमें जो हवा चल रही होती है उसे Heatwave कहा जाता है। आईएमडी यानी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने उन्होंने कहा है कि देखिए तापमान परास के अनुसार ग्रीष्म लहरों को वर्गीकृत यानी कैटेगराइज कर रखा है रीजनल के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर, टेम्परेचर के हिसाब पर। आईएमडी के अनुसार भारत में जो Heatwave है उनकी संख्या 1981 1990 इसके दौरान कितने दिन हुआ करते थे Heatwave के? 413 हुआ करते थे, मतलब 1981 से लगाकर 1990 तक 413 दिन जो थे Heatwave के हुआ करते थे। लेकिन आज की डेट में अगर हम बात करें 2011 से लेकर 2020, इन्हीं 9-10 सालों की अगर हम बात करें तो आज की डेट में जो ये दिन है वो 600 हो गए। यानी आप देखेंगे Heatwave जो है वो लगातार बढ़ ही रही है, दिन अब उसके इंक्रीज होते जा रहे हैं। तो Heatwave के दिनों में संख्या ये किस लिए हो रहा है? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जिसके कारण जो है वो Heatwave बढ़ रही है। कौन से क्राइटेरिया होते हैं, कौन से मानदंड होते हैं कि भाई यहाँ अब हम यहाँ कह सकते हैं कि Heatwave स्टार्ट हो गई है।
देखिए, एक कहा गया है कि किसी भी जगह का टेम्परेचर, अगर प्लेन एरिया की हम बात करें 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पहुंच जाता है, अगर हिली एरिया की बात करें तो वहां पर अगर 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पहुंच जाता है तो हम उसको Heatwave में कंसीडर कर लेंगे। अब भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो कहें कि यार 40 डिग्री टेम्परेचर तो ये तो बड़ा नॉर्मल है यार, ऐसे थोड़ा ना होगा, 40 डिग्री टेम्परेचर तो हम तो ऐसे ही पहुंचा देते हैं भारत के अंदर। तो देखिए, इन्होंने कहा है कि जहां पर 40 डिग्री टेम्परेचर ऐसे ही सामान्य तौर पर रहता हो तो वहां एक अलग क्राइटेरिया है। वहां कहा गया है कि अगर 5 डिग्री से लेकर 6 डिग्री सेल्सियस तक अगर टेम्परेचर में वृद्धि हो जाए तो उस टेम्परेचर को हम कहेंगे कि Heatwave वहां पर हो गई है। या फिर कहें कि अगर इससे भी ज्यादा टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, कहें कि 7 डिग्री टेम्परेचर या इससे ज्यादा वृद्धि हो गई है, तो हम कहेंगे कि एक्सट्रीम यानी सीवियर, अ, Heatwave जो है वो वहां पर आ गई है। तो इस कंडीशन पे आ जाती है। देखिए, 2016 में नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने एक कॉम्प्रिहेंसिव गाइडलाइन जो है वो प्रिपेयर की थी कि कैसे Heatwave के इम्पैक्ट को कम किया जा सकता है। अब Heatwave के प्रभाव क्या पड़ते हैं भारत में? एक आते हैं आर्थिक प्रभाव यानी कि economic impact. Obviously heat wave से इकोनॉमिक पे प्रभाव पड़ता है। देखिए, हमारे देश में हम देखते हैं कि कितने सारे ऐसे लोग हैं जो लेबर वर्क कर रहे हैं, मतलब वहां पर कृषि कर, कृषि में लगे हुए हैं, कंस्ट्रक्शन वर्क में लगे हुए हैं। तो Heatwave के कारण उनकी आय के ऊपर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है। अब दिन की मतलब ये दिहाड़ी मजदूरी करने वाले जो लोग हैं उनकी प्रोडक्शन पे बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ता है, जिससे अर्थव्यवस्था डेफिनेटली प्रभावित होती ही होती है। अब यहाँ पर मेरे सामने एक उदाहरण था कि एक व्यक्ति जो ईंट बनाने वाला एक भट्टा होता है, या फिर आपने आज की डेट में अपनी सड़कों में, गलियों में जो सड़कें देखी होंगी वो ब्लॉक टाइप की ऐसी होती हैं, शायद मैं इसका डायग्राम बनाने की कोशिश कर तो रहा हूँ, एक ऐसे ऐसे कुछ टाइप की ब्लॉक टाइप की ईंटें होती हैं। तो इस, इस तरीके की एक इंडस्ट्री में वो वर्क कर रहा था। तो यहाँ पर जो ये लेबर थे, इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी कि इनको शाम को ग्लूकोज की जरूरत पड़ती थी, मतलब ग्लूकोज वो होता है ना पीने वाली नहीं, वो ग्लूकोज जो डॉक्टर चढ़ाते हैं, तो ये जाते थे डॉक्टर के पास। ये मैंने खुद देखा हुआ, इतनी ज्यादा गर्मी में इनकी हालत खराब हो जाती थी। डेफिनेटली इनके प्रोडक्शन पे प्रभाव पड़ रहा है वहां पर। और यहाँ पर बात करें कि कृषि क्षेत्र पर क्या प्रभाव पड़ता है, हर चीज का, हर चीज पर जो गर्म होता है, मतलब कि कोई गर्मी ज्यादा एक्सट्रीम लेवल पे हो जाती है तो हर चीज के ऊपर उसका प्रभाव पड़ता है। अब हम बात करते हैं कि देखिए हमारे यहाँ पर हरियाणा में, पंजाब में, उत्तर प्रदेश में किसानों में गर्मी के कारण रबी की, पिछले रबी की फसलों की अगर हम बात करें तो गेहूं में बहुत ज्यादा नुकसान उनको हुआ है। पूरे भारत के अंदर जो Heatwave के कारण जो गेहूं है उसके प्रोडक्शन में 6 से 7% की कमी आई है। और हम बात करें केवल फसल ही नहीं, जो पशुधन है, जो पशुओं को पालते हैं, उनसे दूध का वो व्यापार करते हैं, तो हम देखते हैं कि उनके अंदर भी काफी ज्यादा गिरावट महसूस की गई है या फिर उनको भी काफी ज्यादा इंपैक्ट हुआ है Heatwave के कारण।
आपने अगर नहीं पता हो, आप शहर में रह रहे हो, तो अगर आपको गाँवों के बारे में कुछ भी पता नहीं है तो आप किसी से पता करिए कि गाँवों के अंदर जो भैंस है, जो भी जो वहां से गायें भैंस होती हैं जिनसे दूध निकाला जाता है, तो वहां पर क्या होता है कि गर्मी के कारण उनका दूध जो है वो सूख जाता है। अब सूख जाने के कारण वहां पर कहते हैं कि प्रोडक्शन कम हो गया है वहां पर, तो फिर वहां पर इंपैक्ट पड़ना स्टार्ट हो जाता है आय के ऊपर। तो इसके अलावा एक हमारे यहाँ पर एक रिपोर्ट आती है भारत में, और कॉर्नेल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं का एक अनुमान है कि 2100 तक, यानी कि अभी क्या 2022 चल रहा है, आने वाले टाइम यानी 2100 तक क्या होगा कि जो दूध उत्पादन है, दूध प्रोडक्शन है, आने वाले टाइम में 25% इसमें गिरावट देखी जाने वाली है। 2005 के स्तर की अगर हम तुलना करें तो इतनी कमी आने वाली है 2100 में। तो अब इससे पता चला है कि जो Heatwave है ऐसा तो है नहीं कि कम होगी, ये आने वाले टाइम में बढ़ेगी, और इन्हीं रिपोर्ट से वो पता चल रहा है। इसके अलावा बिजली के उपयोग पर प्रभाव, ये देखिए, ये तो किसी से छुपा ही नहीं है कि बिजली बिजली पर कितना ज्यादा लोड आ जाता है, इलेक्ट्रिसिटी कितनी ज्यादा खपत होने लग जाती है इलेक्ट्रिसिटी की, क्योंकि हर एक को पंखा, हर एक को कूलर, या फिर किसी के घर में एसी है तो एसी की वहां पर चलने की, और इवन तो इस बार इतनी ज्यादा गर्मी पड़ी है कि एसी तक फेल मार गए हैं, इतनी भयानक गर्मी पड़ रही। और इस वक्त बिजली का कंजम्पशन देखिए, 2022 की हम बात करें तो उत्तर भारत में अप्रैल के महीने में औसत दैनिक वर्ष दैनिक शीर्ष जो मांग है 2021 की तुलना में बात करें, देखिए 2021 से कंपेयर करें 2022 में मई में अगर हम बात करते तो 13% से अधिक की वहां पर मतलब कि मई की अप्रैल की महीने की बात कर रहा हूं, अप्रैल में 13% अधिक जो है आ, मांग की गई थी, या फिर कहें कि आ, जो बिजली खपत बढ़ गई थी। मई में ये तीस परसेंट से तीस परसेंट अधिक हो गई थी। देखिए कितनी ज्यादा, क्योंकि आपको पता है कि मई अप्रैल में ही लगभग लगभग हमारे यहाँ पर गर्मी स्टार्ट हो गई थी, इस बार ज्यादा जल्दी स्टार्ट हो गई थी। और इससे ह्यूमन मोर्टेलिटी भी हो रही है, यानी मानव की मृत्यु हो रही है ग्रीष्म लहर के कारण, लू के कारण डेफिनेटली लोगों की जो है वो जान जा रही है। अब क्योंकि हमारे यहाँ पर इतना अवेयरनेस नहीं है लोग उसकी Heatwave की, जिससे क्या होता है कि लोगों को क्या-क्या मेजर करने चाहिए, क्या मतलब कि पहले से ये चीज़ें अपना लेनी चाहिए थे कि वो Heatwave से बच सकें, तो इतनी अवेयरनेस नहीं है, जिससे क्या होता है कि वो Heatwave की चपेट में आ जाती है और उनकी जान जो है वहां पर चली जाती है। टाटा सेंटर फॉर डेवलपमेंट और शिकागो विश्वविद्यालय ने 2019 ने एक रिपोर्ट के अनुसार बताया कि 2100 तक ये जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इससे होने वाली जो अधिक गर्मी है, इससे क्या होगा कि आने वाले हर साल के अंदर डेढ़ मिलियन से ज्यादा लोग हैं वो Heatwave के शिकार होंगे, ये यानी कि मृत्यु के शिकार होंगे। ऐसा नहीं Heatwave के शिकार होंगे, Heatwave से जिनकी डेथ हो जाएगी हर साल 2100 के अंदर बोला गया है कि वो डेढ़ मिलियन यानी 15 लाख लोगों की जान जाएगी सिर्फ और सिर्फ इस Heatwave के कारण। इस बढ़ती गर्मी के कारण और क्या होने वाला है, इससे डायबिटीज की प्रॉब्लम होने वाली है, जिसको सांस की प्रॉब्लम है इससे और ज्यादा बढ़ने वाली है, या फिर मेंटल हेल्थ जो प्रॉब्लम है वो इसमें और ज्यादा हो जाएंगी। इससे ज्यादा इतना देखिए इतना ज्यादा प्रभाव पड़ रहा है। अगर क्लाइमेट चेंज हो रहा है उससे Heatwave ज्यादा बढ़ेगी।
इसके अलावा यहाँ पर जो खाद्य सुरक्षा है, देखिए गर्मी के कारण डेफिनेटली सूखा पड़ना, ये जो एक तो गर्मी हो रही है ऊपर से सूखा, ये दोनों ही अगर मिल जाते हैं जिससे फसल पर नुकसान होता है, पेड़ जो है वो सूखे रह रहे हैं, इससे क्या हो रहा है, साथ ही साथ जो लेबर क्लास है जहां पर वो वर्क कर रही हैं, लेबर वर्क कर रही हैं, उनके वहां पर प्रोडक्शन में कमी आ रही है, प्रोडक्शन में कमी आ रही है तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में जो खाद्य सुरक्षा है उसमें भी कमी आने वाली है। तो ये सारी जो चीजें मिलती हैं तो वहां पर आप देखेंगे खानों की कीमतों में वृद्धि हो रही है, घरेलू आय है यानी जो हाउस होल्ड इनकम है वो कमी हो रही है। एक तो प्रोडक्ट मतलब कि पैसे हो रहे हैं, पैसे ज़्यादा बढ़ रहे हैं चीज़ों के, साथ ही साथ इनकम कम हो रही है, ऊपर से जब इनकम कम होगी पैसे ज़्यादा लगेंगे किसी भी खाद्य पदार्थ के, तो वहाँ पर चीज़ों में मिलावट स्टार्ट हो जाती है, कुपोषण स्टार्ट हो जाती है, जिससे मौतों में और ज़्यादा इंक्रीज हमें देखने को मिलता है, डेथ और ज़्यादा हो जाती है। फिर आते हैं श्रमिकों पे प्रभाव, वही मैंने आप लोगों को बताया कि 2030 में देखिए कृषि और निर्माण यानी कि जो एग्रीकल्चर है, जो कंस्ट्रक्शन वर्क है, इनके अंदर जितने भी श्रमिक यानी जो लेबर लगे हुए हैं वो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा प्रभावित होने वाले हैं, क्योंकि डिपेंड ही यहीं करते हैं हमारे देश में ज़्यादातर जनसंख्या इनके ऊपर। इसके अलावा सबसे बढ़िया जो पॉइंट मुझे लगा ये कमजोर वर्गों पर विशेष प्रभाव। देखिए आज की डेट में आपने देखा कि जलवायु परिवर्तन के कारण कैसे Heatwave बढ़ती जा रही है और ये जलवायु परिवर्तन हो कैसे रहा है, इसके बहुत सारे उदाहरण आपके सामने होते हैं कि ग्रीन हाउस गैसों में हो रहा है, मतलब ग्रीन हाउस गैसें बढ़ रही हैं, या फिर एरोसल के कारण, इनके उत्सर्जन के कारण जो है हमारे यहाँ पर गर्मी बढ़ती जा रही है, ग्लोबल वार्मिंग होती जा रही है, Heatwave ज़्यादा अत्यधिक हम देख रहे हैं कि अपनी चरम सीमा तक पहुंचती जा रही है। इससे क्या देखने को मिल रहा है, ये क्यों हो रहा है, ये कर कौन रहा है? तो ये कोई आम इंसान या फिर एक गरीब जो इंसान है वो तो नहीं कर रहा ना, उसकी वजह से तो गर्मी नहीं बढ़ी है। अब उसकी वजह से गर्मी नहीं बढ़ रही है तो वहां पर सबसे ज्यादा प्रभाव किसको पड़ रहा है? जिस इंसान ने कुछ भी कंट्रीब्यूशन नहीं किया या फिर लिटिल बिट उसने कंट्रीब्यूशन किया है गर्मी बढ़ाने में, उसको सबसे ज्यादा झेलना पड़ रहा है। भाई जो एक गरीब तबके का इंसान है उसको ना तो लेना देना किसी इंडस्ट्री से, ना तो उसने कोई प्रोडक्शन की वहां पर, और बावजूद उसके उसको उस गर्मी की चपेट से मरना और पड़ रहा है वहां पर। तो इससे पता चल रहा है कि जो कमजोर वर्ग हैं, जो पुअर जो लोग हैं, उसको बहुत ज्यादा सहना पड़ रहा है इस Heatwave को। इसके अलावा हम इस Heatwave के प्रभाव को कम करने के लिए भारत कौन-कौन सी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज अपना सकते हैं। तो एक Heatwave Action Plan है। देखिए हम जैसे देख रहे हैं इस एडवर्स यानी जो एक भयानक इंपैक्ट पड़ रहा है Heatwave का भारत में, डेफिनेटली आने वाले टाइम में कम तो होगा नहीं, ये बढ़ने ही वाला है। तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए हमारे यहाँ पर कुछ रणनीति जो सुदृढ़ यानी पक्के तौर पर जो इनके प्रभाव को कम कर सके, इंपैक्ट को कम कर सके, ऐसी चीजों को हमें ला, सामने लाना होगा। देखिए गर्मी के कारण डेफिनेटली मौतों में इजाफा तो होगा, डेथ होंगी यहाँ पर, तो सरकार को मानव जीवन और जो पशुधन है, जो भी वन्य जीव है, उनकी सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए उनको प्रायोरिटाइज देनी चाहिए, उनके लिए कोई पॉलिसी आगे लेके आनी चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर भारत सरकार क्या कर सकती है, Sendai framework for disaster risk reduction 2015 इसको लागू कर सकती है, जिसमें गवर्नमेंट जो है वो ज़्यादा अगर मतलब कि सामने आएगी, वो वहां पर प्रमुख रूप से भूमिका निभाएगी। जो भी शेयर होल्डर जिनको भी नुकसान हुआ है तो गवर्नमेंट कहेगी हम आपके यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपको फैसिलिटी प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे कम से कम दाम के ऊपर, तो ये गवर्नमेंट वो कर सकती है। इसके अलावा सार्वजनिक जागरूकता पर चेतावनी, यानी कि जो print media, electronic, social media, यहाँ पर लोगों को जागरूक करके कि भाई ग्रीष्म काल के दौरान यानी Heatwave के दौरान आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। साथ ही साथ जो सार्वजनिक जो ड्रिंकिंग वाटर है उसको उस तक लोगों की पहुंच अच्छे से करवा दी जाए। शहरी या ग्रामीण क्षेत्रों में हम बात करें तो एफोरेस्टेशन यानी कि वन लगाने की प्रक्रिया स्टार्ट की जाए, जिससे क्या होंगी कि ग्रीष्म लहर में यानी कि जो समर है, जो गर्मियां हैं, उनके अंदर मौतों में कमी आ सकती है। और अगर बेहतर पूर्व चेतावनी मिलेगी तो लोग अपने घरों से निकलने से पहले कुछ चीज़ों को वहां पर देख पाएंगे या फिर कहेंगे कि वो उन चीज़ों को पहले ही सोच समझ कर चलेंगे। और ग्रीष्म लहर के दौरान भाई स्कूल कब खोलने चाहिए, कब बंद कर देने चाहिए, या फिर अगर कोई काम इंपॉर्टेंट नहीं है तो घर पे ही रहना, इन सब चीज़ों के लिए भी एक पॉलिसी लाई जा सकती है। अब यहाँ पर जलवायु कार्य योजना को लागू करना यानी कि इंप्लीमेंटिंग क्लाइमेट एक्शन प्लान, इसको भी अगर लागू किया जाए बहुत अच्छे सही नीति के साथ इसको अगर लागू किया जाए, डेफिनेटली आने वाले टाइम में जो ग्रीष्म यानी कि जो Heatwave है इसके इम्पैक्ट को कम किया जा सकता है। और देखिए हमें आज के टाइम में ये नहीं देखना है कि हमें Heatwave को कैसे कम करना है, हमें रिसोर्स जो प्रकृति के जो रिसोर्स हम यूज कर रहे हैं उनका बहुत एथिकली हम उनका यूज करें ताकि आने वाली जो पीढ़ी है उसके लिए भी हम कुछ छोड़ सकें। ऐसा नहीं है कि आज ही हमने सब कुछ एग्जेसरेट कर लिया, सारी चीज़ों को हमने निकाल लिया, सभी चीज़ें पॉल्यूट कर दी, तो आने वाले में जो हमारी जनरेशन होगी उनके लिए जब कुछ बचेगा ही नहीं वो इससे ज़्यादा सफ़र करेगी। तो एथिकली उस चीज़ का यूज़ करें। और ग्रीष्म लहर को प्राकृतिक आपदा, देखिए एक तो यहाँ पर नेचुरल डिजास्टर बनाने देना, एक ये बात बोली गई। देखिए नेचुरल डिजास्टर तो देखिए Heatwave को बनाना आज की डेट में हमारे देश में ये अभी पॉसिबल नहीं है, ये काफी लंबा टाइम है इसको यहाँ तक पहुंचना। तो यहाँ पर इससे पहले देखिए अगर इसको आपदा बना दिया जाता है, फॉर एग्जांपल की कहें कि सर अगर हम बना दें इसको नेशनल नेचुरल डिजास्टर बना दिया जाए तो क्या होगा। देखिए नेचुरल डिजास्टर बना देने का मतलब है जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, जो स्टेट गवर्नमेंट है, ये दोनों मिलकर फिर क्या करेंगे, Heatwave के लिए एक्शन प्लान वो तैयार करेंगे, उनको मदद मिलेगी। और वहां पर वो स्कूलों में गर्मियों की छुट्टियों की घोषणा, घरों में आवश्यक शीतलन हेतु प्रबंधन, या फिर कहें कि घरों से बाहर रुक, मतलब कि कोई अगर अधिक महत्वपूर्ण काम नहीं है तो उसकी एक लिमिट तय करना, ये सब चीजें होनी स्टार्ट हो जाएंगी वहां पर। इसके अलावा सस्टेनेबल कूलिंग, ये शहरों के लिए है कि देखिए आपने देखा होगा कि आप शहरों में देखते हैं एक अर्बन हीट एक हमारे सामने आता है, अर्बन हीट आइलैंड के नाम से। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है अर्बन हीट की, कि शहरों में हम बात करें कि गाँवों की तुलना में ज़्यादा गर्मी होती है। गाँवों में इतनी नहीं होती क्योंकि गाँव में हमने देखा कि वहाँ कोई फैक्ट्री नहीं है, वहाँ कोई व्हीकल नहीं है, लोग वहाँ पर देखते हैं कि पेड़ पौधे हैं अच्छे खासे, तो वहाँ गर्मी कम है। लेकिन अगर शहरों की बात करें, अर्बन एरियाज की हम बात करें, तो वहाँ पर एक हीट आइलैंड बन गया, इतनी ज़्यादा गर्मी हो गई है कि वहाँ पर दम घुटने लग जाता है। अब आपने देखा कि वहाँ पर कहीं भी आप भीड़ भड़ाके इलाके में जाते हैं तो आप कहते हैं ना कि यार दम घुट रहा है यहाँ पर, सांस नहीं ली जा रही, humidity बहुत ज़्यादा हो जाती है वहाँ पर, कंजक्टेड एरिया होता है वहाँ। तो आप देखेंगे कि बड़े-बड़े शहरों में बड़ी-बड़ी इमारतें हैं, कंक्रीट की इमारतें हैं, पतली-पतली गलियां, तो यहाँ से जब देखते हैं सूरज से जब किरणें आती हैं धरती में, तो ये धरती जो इसको ऑब्जर्व कर लेती है और फिर वापस इसको ऊपर आसमान भेजती है। तो इन कंक्रीट की वजह से, इन भीड़ी-भीड़ी गलियों की वजह से, यहाँ पर ज्यादा कंजक्टेड एरिया होने की वजह से ये जो वेव्स हैं जो धरती से वापस आसमान में जानी चाहिए थी, ये जा नहीं पाती और यहीं पर ही फंस के रह जाती हैं, जिससे क्या होता है, हीट आइलैंड का निर्माण हो जाता है, अर्बन हीट आइलैंड का प्रोग्राम निर्माण होता है। और इसको इससे कैसे बचा जा सकता है? देखिए, इससे बचा जा सकता है यहाँ पर हमारे सामने एक पैसिव कूलिंग टेक्नोलॉजी के माध्यम से। पैसिव कूलिंग टेक्नोलॉजी क्या होती है? देखिए, आज की डेट में अगर शहरों के अंदर ऐसे घर बनाए जाएं जो नेचुरली वेंटिलेटेड हो, मतलब आपने वेंटिले-, वेंटिलेशन सुना है ना कि आप घर में अगर आप जाते हैं तो कि कहीं पर भी रेंट के लिए शहरों में अगर हम बात करें तो आप देखते हैं कि यार यहाँ से हवा पास हो सकती है, नहीं हो सकती, तो वेंटिलेशन होता है वो। हम कहते हैं कि वेंटिलेशन अच्छा है या नहीं है इस घर का। अगर वेंटिलेशन अच्छा है तो हम उस घर में रहना प्रेफर करते हैं। हमारे होता है ना कि सांस अच्छे से आ जाएगी यार, लेकिन कहीं कहीं पर वेंटिलेशन नहीं होता, आप एक ऐसे ही कमरे में रह रहे हो जहां से कहीं पर भी हवा पास नहीं हो रही, तो ऐसी जगह पे आप फिर क्या यूज करते हो भैया, एसी लगाना स्टार्ट कर देते हो। तो कहा गया कि आप वेंटिलेटेड चीजों को यूज करिए, ऐसी बिल्डिंग बनाइए, ऐसे आप कमर्शियल बिल्डिंग बनाइए जहां पर वेंटिलेशन हो सके, नेचुरल वेंटिलेशन हो सके। आप आर्टिफिशियल वेंटिलेशन का प्रोग्राम मत करिए कि आपने एसी लगा दिया हो या फिर और चीजें करने लग गई हो, तो उससे नहीं, उससे तो और ज्यादा गर्मी बढ़ेगी। साथ ही साथ यहां पर आपको intergovernmental, intergovernmental panel on climate change, इसकी जो एक इसने कहा है कि आने वाले, देखिए A R six stated that ancient Indian जो बिल्डिंग हुआ करती थी, जो इस तरीके की टेक्नोलॉजी यूज किया करती थी, पैसिव कूलिंग टेक्नोलॉजी, जो आज की डेट में हम कहेंगे कि मॉडर्न फैसिलिटी के तौर पे यूज की जा सकती हैं। और साथ ही साथ आपने देखा होगा कि शहरों के अंदर जैसे डार्क रूफ होती हैं, छतों के ऊपर गहरे कलर रंग का आ, मतलब कलर करवा दिया जाता है, वहां पर क्या होता है कि वो सूरज की किरणों को अपने अंदर ऑब्जर्व करती है और छोड़ती नहीं है, जाने नहीं देती, तो भाई रिफ्लेक्ट नहीं होने देती। तो इससे क्या है कि उस बिल्डिंग का टेम्परेचर बढ़ जाता है। अब यहां पर कहा गया कि आप हल्के रंग यूज करिए ना, आप हल्का रंग यूज करिए, जिससे क्या है कि वो रिफ्लेक्ट मार सकें, भाई सूरज की किरणें वापस उसको रिफ्लेक्ट कर सकें, अपने अंदर ऑब्जर्व ही ना करें। ऑब्जर्व नहीं करेंगे तो बिल्डिंग का टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, जिससे क्या है कि आपकी एनर्जी लेवल, मतलब कि जो उसमें एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी खर्च हो रही है वो एक कम होगी, जिससे टेम्परेचर कम रहेगा वहां पर। तो ये सब चीजें करनी होंगी, छोटी छोटी चीजें करेंगी डेफिनेटली उससे प्रभाव पड़ेगा ही। साथ ही साथ जलवायु यानी कि क्लाइमेट रेजिलिएंट क्रॉप, देखिए आज की डेट में हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है तो हमें ये देखना होगा कि जो फसलें हैं आज तक हम उगा रहे थे, जो क्या आने वाले टाइम में भी हम उनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं भविष्य के अंदर? तो यहाँ पर एक तो हमें ये देखना होगा कि जो फसल का जो नुकसान हुआ उसके लिए बीमा योजना लेकर आए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि किसान फसल उगाता है और गर्मी इतनी ज़्यादा हो जाती है कि उसकी फसल बर्बाद हो जाती है, तो वहाँ पर एक इंश्योरेंस स्कीम होनी चाहिए ताकि भरपाई की जा सके। साथ ही साथ यहाँ पर एक मिक्स क्रॉपिंग भी लानी चाहिए, एक ही फसल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। आने वाले टाइम में मे बी टेम्परेचर का इस पर क्या प्रभाव पड़े, तो एक मिक्स क्रॉपिंग भी आने वाले टाइम में प्रमोट होनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें होती हैं कि कैसे Heatwave के जो इम्पैक्ट है उसको कम किया जा सकता है, गवर्नमेंट क्या क्या प्लान ला सकती है, और साथ ही साथ आप अपने तौर पे क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर पानी की वेस्टेज कम कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो अपने आसपास हैं पेड़ पौधे, वहां पर उनको, या फिर कहें कि, कि नए नए पेड़ पौधे आप खुद लगा सकते हैं। तो इंसान के खुद एक जो आम सिंपल नागरिक है वो भी अपने लेवल पे बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये हमें हमारी भी जिम्मेदारी है कि हम भी कुछ आगे आए, प्रकृति में योगदान दें, हमेशा ले आए ना जाए, हमारी तरफ से भी प्रकृति को कुछ दिया जाए। ये सब चीजें हमें भी खुद करनी होगी। गवर्नमेंट के ऊपर इतना यकीन नहीं करना कि गवर्नमेंट ही सब कुछ कर देगी, ऐसा नहीं है। इंसान जब तक खुद की जिम्मेदारी नहीं समझेगा तब तक भी ये सब चीजें सही नहीं होंगी। क्लियर हुआ? तो उम्मीद करता हूं कि जो आज की जो वीडियो आप लोगों को समझ में आ गई होगी। तो समझ में आई तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं, साथ ही चैनल को भी शेयर कर सकते हैं। और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.